अगर आप इस चीज से किड़नी की सफाई कर लेते हैं तो आपका सरीर हमेशा स्वस्थ रहेगा और आपको कभी कोई बीमारी नहीं होगी जियेंगे 120 साल नमस्कार दोस्तों स्वागत है रोगनुसार में एक बहुत ही खास और बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ है ज कई बीमारियों का कारण बनते हैं इसलिए इसे हमेशा स्वस्थ रखना हमारी जीमदारी होती है किड़नी को स्वस्थ रखने के लिए समय समय पर इसकी सफाई करना बहुत ही जरूरी होता है जैसा कि हम सभी जानते हैं कि गुर्दा यानि किड़नी हमारे सरीर का एक तो कुछ हानिकारत तब भी होते हैं किडिनी रखत से हानिकारत पदरतों को छान कर अलग करती है और यूरीन या फिर मूत्तर के माध्यम से सरीर से बाहर निकालने का कारे करती है लेकिन अगर आप किड्ने को सुस्तर खरा चाहते हैं तो इन चीजों का सिवन आवस्य करें जो कि आज हम आपको बताएंगे लेकिन इसे जाने के लिए आपको वीडियो पूरी देखनी होगी क्योंकि हम नहीं चाह साथ ही आल नोटिकेशन को जरूर आन कर लें ताकि जब भी मैं नए वीडियो अप्लोड करूं तो उसका नोटिकेशन आपको आपके मुबाइल पर मिल जाए इसके लिए आल नोटिकेशन को जरूर सेलेक्ट करें नमबर एक दोश्तों किड़नी की समस्या से निपटने के लिए कैनबेरी सबसी प्रभावी उप्चारों में से एक है यह एक है आरिवेदिक आउशदी के रूप में जाना जाता है इसमें एंटी आउश्टिन के उपस्थिती आपके किड़नी के लिए बेहती फायदेमंद है यह UTI की समस्या में भी बेहत फायदेमंद होता है नमबर दो दोश्तों गर्मी में छाच पेट को ठंड़क पहुचाने के साथ साथ ही इसकी सफाई करने में भी मरत करती है छाच को आसानी से डाइजेस्ट किया जा सकता है इसकी तासीर ठंड़ी होती है साथ ही इसमें प्र आपकी किड़नी की समस्याओं के लिए बहुत ही फायदमंद है इसके सेवन के लिए लीवर और किड़नी डिटॉक्स हो जाते हैं इसमें मौझूद एंटी एलेमेंटरी गुड़ किड़नी के दर्द और सूजन को कम करता है यदि आपको यूटी आई की समस्या है तो ये इनरल से भरपूर होता है इसलिए इसके सेवन से सरीर में जमा गंदगी को आसानी से निगाला जा सकता है नमबर पांच जिया दोस्तों धनिया के भीज यूटी आई की समस्या में सबसे प्रभावी माना जाता है इसके लावा धनिया की अन्य समस्याएं जैसे किड़नी सरल आयरुवेदी कुपाय है यह किड़नी को बेहताय ढंक से साफ करने में सहायता परदान करता है यह यूलिनेरी सिस्टम को साफ रखने के लिए रोजाना खाली पेट धनिया का पानी पिया जाना चाहिए